नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Gardening with Sunil में। दोस्तों आज मैं आपके साथ 7 ऐसे औषधीय पौधों के बारे में बात करूंगा जो हमारे घर में लगाने के लिए बहुत ही शुभ माने जाते हैं और इन पौधों को हमें अपने घर के अंदर ज़रूर लगाना चाहिए। दोस्तों इसमें सबसे पहला नाम आता है tulsi जी का। दोस्तों यह प्लांट बीज से आसानी से ग्रो हो जाता है और जैसे ही प्लांट बड़ा होता है ये अपने साथ में छोटे छोटे बेबी plants निकालता रहता है। गुणों की बात करूं तो दोस्तों इसकी पत्तियां सर्दी खांसी जुकाम से तो हमें बचाती हैं, साथ में इनकी पत्तियों का प्रयोग मलेरिया, अस्थमा, डायरिया और जैसी कई स्किन डिसीज में भी किया जाता है। दूसरे नंबर पे दोस्तों बात करूं, ये आता है हमारा pudhina. दोस्तों पुदीने का पौधा भी बहुत ही लाभदायक होता है और कटिंग से आसानी से लग जाता है। यह दोस्तों हमारे पाचन शक्ति को तो बढ़ाता है और पेट भी हमारा ठीक रखता है, मुंह की दुर्गंध को भगाता है और एनर्जी देता है। दोस्तों तीसरे नंबर पे आता है neem. neem का पौधा दोस्तों neem की निमोनिया से आसानी से लग जाता है। वैसे तो दोस्तों neem गुणों की खान है। neem का प्रयोग डायबिटीज़ के रोगियों के लिए बहुत ही लाभदायक रहता है। दोस्तों यदि हम neem की दातून करते हैं तो हमारे दांतों में एक तो कीड़ा नहीं लगता और दूसरा हमारे पेट के सारे कीड़े मर जाते हैं। और गार्डनिंग में दोस्तों यदि इसका बात की जाए तो neem का ऑयल यदि हम पौधों के ऊपर उसका स्प्रे करते हैं तो उससे कोई भी फंगस कीड़ा पौधों पर नहीं लगता। इसके बाद दोस्तों नंबर आता है geloe का। दोस्तों ये बहुत ही हार्डी प्लांट है और ना कभी मरने वाला प्लांट इसे कहा जाता है। दोस्तों यह कटिंग से आसानी से लग जाता है। यह दोस्तों सर्दी खांसी जुकाम तो दूर करता ही है और दोस्तों ये हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को भी बढ़ाता है। उसके बाद दोस्तों नंबर आता है aloevera का। दोस्तों यह पत्ता इसकी पत्तियों से ही लग जाता है और यह मोटापा तो दूर करता ही है। ये जैसे कब्जी की प्रॉब्लम हो तो दोस्तों उसमें भी इसका यूज़ किया जाता है। दोस्तों इसका प्रयोग अगर हम अपने जेल का इसका हम फेस पैक लगाकर अपने चेहरे पर इसका जेल लगाते हैं तो ये हमारी स्किन को जवां और सुंदर बना देता है। और पौधों पर इसका प्रयोग की बात की जाए तो दोस्तों इसका रस पौधों के ऊपर स्प्रे करने से उनकी पत्तियों की जो चमक है वो बढ़ जाती है।
इसके बाद दोस्तों नंबर आता है patharchat का। दोस्तों जैसे इसके नाम से ही पता चल रहा है, यह पौधा पथरी के रोगों के लिए बहुत ही लाभदायक होता है और ये पथरी की प्रॉब्लम को, पथरी को पेट के अंदर ही दोस्तों दूर कर देता है, उसको पथरी को तोड़ देता है। इसके अलावा दोस्तों शरीर में कहीं घाव हो, खून बह रहा हो, फोड़े फुंसियों में भी दोस्तों इसके पत्ते का प्रयोग किया जाता है। और दोस्तों इसका पत्ते से ही, इसका ये देखो दोस्तों जैसे आप देख रहे हैं, इसके पत्ते से ही दोस्तों ये प्लांट लग जाता है, बहुत ही आसानी से लग जाता है। और दोस्तों ये बहुत ही हार्डी प्लांट है। सातवें नंबर पे आता है दोस्तों haldi. दोस्तों haldi का पौधा फ़िलहाल मेरे पास तो नहीं है, ये मेरे पास दोस्तों कच्ची haldi है। ये जैसे दोस्तों हम पौधा नर्सरी से लेके आते हैं तो ये पौधे की जड़ों में ही लगता है। दोस्तों देखने में haldi का पौधा कुछ कुछ केल के इस प्लांट की तरह ही होता है। haldi दोस्तों गुणों की खान है। दोस्तों एंटीबायोटिक के रूप में haldi जाना जाता है। ये हमारी दोस्तों त्वचा को जवान सुंदर तो बनाता ही है और हमारी रसोई में भी haldi का यूज़ होता है। दोस्तों जैसे आजकल कोरोना की बीमारी चल रही है, तो कोरोना की बीमारी से दोस्तों बचने के लिए हम दूध में डालकर haldi का प्रयोग करते हैं। इससे दोस्तों हमारा इम्यून सिस्टम बढ़ता है और haldi का दूध पीने से दोस्तों अंदर के अगर कोई घाव है या कोई इन्फेक्शन है वो भी दूर होती है। तो दोस्तों यही सब इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको इस वीडियो में शेयर की है। दोस्तों यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसे दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए और दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों अपने इस छोटे से दोस्त का, अपने छोटे से इस भाई का हौसला बढ़ाइए। धन्यवाद दोस्तों।